इस वीडियो में हम जानेंगे Rick Guerin के बारे में। Warren Buffett और charlie munger के ये तीसरे पार्टनर थे berkshire hathaway के, ये मेजोरिटी शेयर होल्डर्स में से एक थे। तो हम सभी जानते हैं कि Warren Buffett सर और charlie munger सर कितने ज़्यादा सफल हुए एज ए investor, लेकिन stock market में बहुत ज़्यादा सफल हुए दोनों निवेशक, लेकिन Rick Guerin उतना सफल नहीं हुए। उनके असफलता का क्या कारण था? क्योंकि तीनों पार्टनर थे और berkshire hathaway के मेजोरिटी शेयर होल्डर्स थे तीनों के तीनों। लेकिन आज जो वेल्थ है, जो नेटवर्थ है चार्ली सर का और Warren Buffett सर का, वो बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन रिक सर का उतना ज़्यादा नहीं है। उनका डाउनटर्न का क्या कारण रहा है उस पर हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को अगर पूरा देखेंगे तो बहुत कुछ आपको सीखने के लिए मिलेगा, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। तो एक बार इंटरव्यू में Warren Buffett सर से पूछा गया कि रिक का क्या हुआ, क्योंकि वो तीनों के तीनों पार्टनर थे, इसीलिए उनसे एक क्वेश्चन किया गया कि रिक का क्या हुआ, आप दोनों को तो हम सभी जान रहे हैं, लेकिन रिक सर का क्या हुआ। तो Warren Buffett सर बोलते हैं कि मैं और चार्ली जानते थे कि हम दोनों अमीर होने वाले हैं इन the long term में, लेकिन रिक हरी में था, यानी कि वो जल्दबाजी में था, वो जल्दबाजी में अमीर बनना चाहता था। लेकिन हम दोनों जानते थे कि हम धीरे धीरे अमीर बनेंगे और एक दिन ज़रूर बनेंगे, ऐसा हमको पता था। लेकिन रिक जो था वो जल्दी अमीर बनना चाहता था, इसीलिए जब मार्केट में जब उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में जब डाउनटर्न आया, मार्केट में जब क्रैश आया, तो रिक जो Rick Guerin सर थे वो बहुत ज़्यादा लीवरेज लेके और बहुत ज़्यादा मार्जिन लेके वो मार्केट में पार्टिसिपेट कर रहे थे। और उनको जब मार्केट जब रिवर्स हुआ, जब डाउनटर्न हुआ, सत्तर परसेंट जब क्रैश आया मार्केट में, तो उनको बहुत ज़्यादा हैविली लॉस हुआ, क्योंकि वो मार्जिन लेके ट्रेड कर रहे थे और लीवरेज लिए हुए थे, इसलिए उनको बहुत ज़्यादा लॉसेज हुआ। उनको मार्जिन पे करने के लिए उनके पास जो berkshire hathaway के जो शेयर्स थे वो उनको बेचना पड़ा, नहीं चाह के भी उनको बेचना पड़ा, क्योंकि उनको पे करना था, पैसे पे करना था मार्जिन का, जो उन्होंने पैसे लिए हुए थे उनको पे करना था। इसीलिए जितने भी शेयर्स थे उनके पास berkshire hathaway के, वो सभी के सभी शेयर्स Warren Buffett सर को उनको बेचना पड़ा और Warren Buffett सर ने उसको परचेज किया। इसीलिए Warren Buffett सर बताते हैं कि उसके पास जितने भी शेयर्स थे berkshire hathaway के, उस सभी को बेचना पड़ा और उसको ख़रीदा Warren Buffett सर ने ही उन-, उसको ख़रीदा। इसीलिए आज वो हमारे साथ नहीं है। Warren Buffett सर कहते हैं कि इसीलिए वो आज हमारे साथ नहीं है। और जितना जो शेयर का अप्रिसिएशन हुआ वो berkshire hathaway के शेयर्स का, अमेरिका का एक बहुत ही अच्छा शेयर्स आगे चल के हुआ और बहुत ज़्यादा अप्रिसिएट किया, इसके प्राइजेज में बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। इसीलिए Warren Buffett सर दुनिया के अमीर धनी व्यक्ति बने और उनका नेटवर्थ अभी भी बहुत ही अच्छा है। और charlie munger सर, सर का भी नेटवर्थ बहुत ही अच्छा है, लेकिन Rick Guerin का वो एक असफल हुए क्योंकि वो जल्दी अमीर बनना चाह रहे थे। जब stock market में अगर आप आते हैं, आप जल्दी हरी में रहते हैं, जल्दी अमीर बनना चाहते हैं, तो आपका भी ऐसा ही हश्र होगा जो Rick Guerin सर का हुआ। क्योंकि वो फ़ायदा नहीं उठा पाया जो जो फ़ायदा Warren Buffett सर को मिला, जो फ़ायदा charlie munger सर को मिला, कंपाउंडिंग का फ़ायदा मिला जब उन्होंने लॉन्ग टर्म के लिए अपने शेयर्स को होल्ड किया, अपने कंपनी के शेयर्स को होल्ड किया और इतना अच्छा उसमें नेटवर्थ में उनके उछाल देखने को मिला। ऐसा उछाल उनके शेयर्स में भी होता, उनके नेटवर्थ में भी होता, लेकिन वो पहले ही उनको बेचना पड़ा किसी कारणवश, और वो कारणवश था जल्दी अमीर होने का। इसीलिए अगर मार्केट में अगर आप जल्दी अमीर बनने आएंगे तो यहाँ से आप गंवा के ही जाएंगे। अगर आप धीरे-धीरे अमीर बनना चाहते हैं स्टॉक मार्केट में तो आप भी अमीर बन सकते हैं, जैसे कि Warren Buffett सर और charlie munger सर बने हैं। इस कहानी से हमको यही सीख मिलना, मिलता है कि अगर आप जल्दी में रहेंगे तो आप डूब जाएंगे, मार्केट आपको डुबा देगा, क्योंकि यहाँ पे जल-, जल्दी में जो भी मार्केट में आते हैं वो गंवा के ही जाते हैं। और जो लॉन्ग टर्म में अगर निवेश करते हैं, लंबे समय के लिए निवेश करते हैं, कंपाउंडिंग का जो असर देखना चाहते हैं, जो कंपाउंडिंग का जो मज़ा लेना चाहते हैं, वो हमेशा लंबे समय में अच्छे पैसे बनाते हैं, जैसा कि Warren Buffett सर और charlie munger सर ने करके दिखाया है। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, और ये वीडियो कैसा लगा है ज़रूर कमेंट करके बताएं। ये वीडियो आपको अच्छा लगा है या नहीं अच्छा लगा है वो भी कमेंट करें। और इस वीडियो से अगर कुछ आपको सजेशन है, कुछ आप बताना चाहते हैं, कुछ सुधार करने की ज़रूरत है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और ऐसे ही बहुत सारे कंटेंट देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.